मांगे हैं शोर नहीं, टीचर हैं हम चोर नहीं वोकेस्द ट्रेनर को सैलरी बढ़ा के देने के लिए इनके पास पैसा नहीं केजर्वाली पंजा में जा कर बोलते हैं कि हमारे दिलली के शिक्षक बहुत खुस है और उनको हम प्रमनेंट कर रहे हैं, ये करें, का करें हैं प्रमनेंट, देखो हम बैठें यहां पर वो केसले ट्रेनर्स खुद प्राइवेटाइजेशन के खिलाब और खुद स्कूल में आप प्राइवेट टीचर रख रहे हो ये जो काम कर रहे हैं ये सारा इसकैम कर रहे हैं ये धरने की सरकार है और धरने के ही भिहाब पर ये आज यहाँ पर रोटी सेख रहे हैं अपनी दिल्ली के अंतर नमस्कार आप देख रहे हैं के अपनी टीवी और मैं हूँ इदुष्टर अपाधा इस बक्त मौझूद हो मैं दिल्ली के सिविल लाइन मेट्रो इस्टेशन के पास जहाँ पर वाक रिस्नल ट्रेनर्स जो हैं वो धरना कर रहे हैं केजडिवाल सरकार के खिलाब इनके कुछ मांगे हैं जो साथ साल से लगातार मांग करते हूँ आप देख सकते हैं इस पर लिखा हुआ है स्किल एजूकेशन, वर्ड़ क्लास, स्किल टीचर, पेलोड कλάस मतलब यानि कि ये चाहते हैं कि जो इनको पैसा दिया जा रहा है वेतन दिया जा रहा है वो बहुत कम हैं इनके अनुसार क्या कुछ इनकी मांगए हैं चलिए सीधे लोगों के भी चलता हूँ इसे जानने की कोशिश करता हूँ पहले 15-20 बार हम लोग मनीज सिसवदिया जी के कारियाले जा चुके हैं, केजरिवाल जी के दफ्तर पे भी जा चुके हैं, और अपने अधिकारियों से भी मिल चुके हैं, लेकिन मनेज सिसवदिया जी ने प्रण ले लिया है, कि हमारा गला दाब कि हमें मारएं, जब तक नहीं मार देंगे, तब तक वो मानेंगे नहीं, आब बताइए, 7 साल से हम कारे कर रहे हैं, हमें 20 अजार तनका दी जाती हैं, उसमें भी कंपनी काठ के हमें 16, 17 अजार दी जाती हैं, और जिसपर… जो चुट्टी होते हैं उसको नहीं काटा जाता लेकिन 16,000 रुपे दी जाती है मंतली 2015 में हमें 20,000 दिया जाता था और आज भी 20,000 है हां हमारा बड़ी-बड़ी बात करते हैं कि सिक्षा में हमने कांति ला डाली कहते हैं कि अब तो बड़े-बड़े प्राइवेट स्कूल ह हमारे एक साल के अंदर जो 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 जितनी सरकारी स्कूल खोले हैं स्मार्ट क्लासिस को लिए उनमें तो बहुत बच्चे आ रहे हैं बड़ी-बड़ी बात कर रहे हैं आप बतारा हम वह ऐसे दावे करते हैं हाँ आप कुछ जगा छोड़ दीजिए बाकी दिल्ली में 1100 इस जो एसकील एजुकेशन देते हैं बच्चों को और जिसके लिए जिसके दम पे इन्होंने बिजनेस ब्लास्टर बनाया है उसी वोकेशनल ट्रेंडरों को ये 16,000-15,000 पर रखे हुए हैं क्या नाम है आपका सर मेरे ना मुकेश है पूरे सिक्षा मंतरी के वादे अधूरे ये NSQF मतला क्या चाहते हैं सर सबसे पहले मैं आपके चनल के माध्यम से मैं ये बता देना चाहता हूं और दिल्ली की जो सरकार आम आदमी पार्टी ये पोस्टर आप देखी रहोंगे इस गवर्मेंट के पेरोल पर कराये जाएगा और साथ साल से अभी तक हमारे वेतर में कोई विवर्दी नहीं हुए और लगातार हमारा शोशन ठेकेदारों के द्वारा किया जा रहा है सिक्षकों को लिए बहुत कुछ काम कर रहे हैं कितना सच लग रहा है इनके वादों का जो नतीज है आप लोग आज देखी रहोंगे आपके चैनल के माध्यम से हम लोग साथ साल से शोशित हो रहे हैं और हमारे वेतन में एक भी परसेंट की कोई विवर्दी नहीं की गई अब तक अब बहराल आगर मैं बात करूं हर्याना की हर्याना की सरकार ने बढ़ा भी दी है कम से कम केज्रीवाल को उन्से कुछ सीख लेनी चाहिए पंजाब में जाके बड़ी-बड़ी बात कर रहे थे, कह रहे थे हम हमारी सिक्षा क्रांती को देखके पूरा देश हमारा मॉडल बन गया है, हमने मॉडल बना दिया, यह कर दिया है वो टोटली जूटे वादे हैं, जैसे कहते हैं उची दुकान और फी के पकवान दुकान और फी के पकवान यह आप देख सकते हैं, सब के हाथ में पोस्टर से हैं अच्छा आप दिखाई उपर क्या लिखा हुआ है, सेव विटी, सेव स्किल एडुकेशन क्या कहना चाहरे हैं आप? सर मैं यह कहना चाहरा हूँ कि यह मांगे हैं, शोर नहीं सर मैं आपको यह तीन बार इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके महद्य हमसे मैं पहुचा देना चाहता हूँ मनीश सोधिया जी को तो चोर नहीं बैटे हुए यहाँ पर यह चोर नहीं है सर यह यहाँ पर अपनी मांगे अपना हक लेने के लिए बैठे हुए है कोई एक नेता कोई एक नेता यहाँ पर यह पूछने के लिए नहीं आया है कि भाई तुमारे दिल का हाल क्या है यह चाल है यह पाल है मैं क्या बताओं यह मेरे दिल का हाल है हालात आप देख रहे हालात आप यह देखिए तीन चार कर रहे हैं हजार 30 एक मुझे आपको कौन में हो का बता थे था हूं आपको कौन-कौन से स्कूल में हो कि अनुको इतना 700-800 trainers हैं जिन में से यहां पर 200-300 trainer आज आपको मिले थे ठीक है ना उसके अलावा और trainers जो है वो ट्विटर के माध्यम से सारे काम कर रहे हैं लोगों को पता है कि भाई हालात कितने बुरे गुजर रहे हैं आपको लगता है सर 16000 की salary में किसी का insurance होगा किसी का health insurance होगा अभी मार पढ़ जाना तो मर जाएगा बच्चा आप बचानी सकते हैं उस बच्चे को 16000 की salary में क्या कर लोगा आप बताईए मुझे तो इस शिक्षा क्या होती है यहां पर यह एक अब सिर्फ धकोसला बनाके डाल दिया दिल्ली के अंदर में बताऊं आपको education is the tool to survive the better life यह हमने डेड़ डेड़ लाक रुपे salary बाहर जो है यहां से यहां से बाहर अगर आप जाएंगे ना प्राइवेट सेक्टर में महां कमारे लड़के और लड़कियां corporate लेवल पे यहां पर सोला सोला हजार की जवावों को और यह कहते हैं कि हम future बनाएंगे कैसे बना लोगा यारा future मांग कैसे पूरी होगी सर सबसे पहले तो यह बता देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से सर जो इस्किल्स इंडिया का जो प्रोग्राम है मैंने पहले भी यह बात कही हैं दूसरे चैनल के माध्यम से और आज फिर बता देना चाहता हूं जो हमारे स्कूल में एक 9th क रोटी चैनल कौन चाहстा हूँ हमस्टर्स कर आए हैं और हम YES good चोन् commence के लिविभी युनिवर्सटी से हमलों मास्टर्स करके आये और हम यहाँ पहें जोड़ागरों कर रहे हैं यहाँ से और कितने लोग यहां पर टेली कम्यूट करते हैं, जानि कितने 트ेनर यहां पर ऐसे है, जो यूपी से ट्रेनर करते हैं, यहां पर रह रहा है दिल्ली में, और आटट ददस हजार उपे के room rent दे रहे हैं, हम लोग मन्थली सर, तो यह जो skills इंडिया का जो project यह चला जो हमोग Vehicles और हमें यहां पर बिल्कुल भी कोहीं हैं होMusic चाहे बूंओ n ये सरकार हो जाहे बीोरा जाईब सक्राष के समय काश्राइब प्रिंसिपल हो जाहे वो क्यों कोई हो सर उनके माध्याज में यह मिलती है आप धर ने पनवाफ उठाओज तो rules आपको कंपनी से निकाल देगा सब्सक्राइब किसाना अंदोलन में जा सकते हैं खुला समर्थन दे सकते हैं लेकि दम की दिल्वारा है कि नौकरी चले ऐसे कैसे सर मैं यह भी बता देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से आप मुझे बताइएगा आपको सब सकते हैं और किसी बी तरह से हम अपना धरने को रख सकते हैं अपनी मांग इसादत देता है व्यादक कि मेरे नाव कमले किस पहले मैं हमारा मद थे रखना चाहूंगा जो क्योंकि फीpp假 जाम जनता तक हमारा मुद्धा ही तरीके से नहीं जा रहा है। 2013 से पहले पुरानी वोकेशनल एजुकेशन चलती थी जिसमें क्या था कि सिलाई कडाई और यह सारे सब्जेक्ट थे जिसको उनका स्कॉप कम देखते वे गौर्मेंट ने सेंट्रल गौर्मेंट ने नई स्टैट तो इसमें सेंट्र गौर्मेंट ने इनको sangat को कि आप चाहो तो डाकट डिपार्ट्मेंट का थ्रू ले सकते हो आप चाह机 तो आप कम्पनी उ को को सकते हो अगल कि अब क्या हुआ था जब दिली में इंपलिमेंट चूओ लए रमें तर्फी शेशनं में तब बाई स्कूलों में डारेक्ट लिये गए थे डारेक्ट उसमें बीटीपी जो कंपनिया नहीं थी वो केशना ब्रांच बीटीपी कंपनी बनी दी अब सेम आसाम में भी ऐसे हुआ था अब आसाम गौर्मेंट ने क्या किया उसके बाद दिली में 205 स्कूलों में प्राइवेट टीचर रख रहे हुआ जिनका क्या सेलेक्शन प्रोसीजर सेम और जो टीचर है उनकी तरह हुआ था अब यह डिपाट्मेंट कर रहा है इनकी फाइल गूम है तो यह बताइए ने सर्कूर्प्शन हुआ होगा कहीं तो वह फाइल कैसे गूम होगी आप डिपार्टमेंट सर्कुलर निकाला कि वाल कहते कि हम ब्रश्टाचार करते हैं इसके खिलाफ है ब्रश्टाचार का तो यह खुदी रेखलो ने सर्जब दो है उनसे इतनी बड़ी चूख है यह सिख्छा भाग हो कहते हैं कि हम ब्रश्टाचार नहीं करते पर जिस मॉडल को लेकर वह आंगे चल रहा है जिससे उनकी सरकार बनी सबसे बड़ा भरश्टाचार उनका वहीं पर हो रहा है वो केशनल ट्रेनर इसका सबसे बड़ा फिरम नहीं करती इनको जासा देते गए कि हम कर देंगे कर देंगे 2021 में बोला था कि कर देंगे बढ़ा देंगे इन्होंने आउट सोर्स के थूइंगे को किया अगर कोई किसी ने आवाज उठाई तो उसे बाहार निकाल दिया गया और जब फाइल आंगे भेजी जाती तो ये बहा हम सिर्फ एजुकेशन में खर्च कर रहे हैं तो क्या वह 25 प्रति यहां पर खर्च हो रहा है क्या हम वो डिजब कर रहे हैं हमारी जगापर हमारी प्लेटफर्म पर दूसरा ओल्ड वीडी वीडी जो है हम से तीन गुना ज्यादा ले रहा है सारे स्मार्ट क्लास की बात करत हमारा कॉंटेक्ट खतम हो रहा है इनके अंदर हमारी नौकरी रहेगी कि नहीं रहेगी क्या सोलह हजार की तंखा में दिल्ली जैसी जगापर सर्वाइब करना पॉसिवल है साथ साल में इनके बीवी बचिन का परिवार बढ़ गया इनकी जिम्मेदारियां बढ़ गई है नहीं आते हैं मैं कहां जाकर थमेगी आपकी मांग हमारी मांग बीचलेवाहत्व से सरकार अपने दिमाग से आपने पंजाब में दो टीचर पानी के टंकी पे चड़े दे जब वह उनको दिखाई देगा पंजाब में बैठे तो क्या दिली में उनके घर के आगे बैठे हुए टीचर दिखाई नहीं देते हैं यह जो ढूरा पीटते हैं कि हम टीचर के लिए यह करते हैं हम वो करते हैं टीचर को आपने रोड पे ला दिया आपने शिर्फ और शिर्फ उसको प्राइविट बना दि है कि हम एक सैलरी नाम पर सिर्फ 16-17 रुपे मिल रही हमारे हैं में हम लोग हैं सभी लोग है उसके नाम पर अगर मैं एक एक जामपल दूँ मेरा चोटा ब्रदर है बीटेक करके उसने कंपनी जोईन करी पिछले साल आज 16 लाग का पैकेज ले रहा है और मैं 16 ले रहा हूं क्वालिफिकेशन इनके पास उसके बावजूद भी इनको किस तरी से साथ साल काम करने के बाद कहीं और जाने का कोई मुद्दा नहीं रहा हमने सारा अपना टाइम यहां पर स्पैंड कर दिया ना मैजिक मतलब उसमें अपलाई कर सकते हैं नहीं अब उसमें प्राइविट सरकार को समझना हुआ कि आप बड़ी-बड़ी बात है तो करते हैं आप कहते हैं कि सिक्षाम हमने क्रांती ला दिलेकिन यह लोग जिस तरह सड़कों पर है एक हाई क्वालिफिकेशन के जो लोग है एक तपका है वो सड़कों पर है उसकी मांग है वो मांग आपके आधार पर यह आपने जो वादा किया था उसको मांग उठा रहे हैं तो एक बात बिल्कुल यहां पर सीदी से मेंस है कि ना तो यह सेंटर और स्टेट का कुछ रोल नहीं है जब हर्याना गवर्मेंट हमारे जैसे जो वो कैसलर ट्रेनर है सेम यहां पर हैं सेम वहीं पर थे जब व नहीं है तो अपने यहां पर काम कीजिये तो हमारी मांग यह है हाद जोड़ कर हम प्रातना करते हैं कि हमारी जो बाते हूँ सुन लीजिए हमारे उपर भी कुछ ध्यान दीजिए नहीं तो हमारा ऐसा टाइम आगा कि मात हम हत्या करने पर मजबूर तक हो जाएंगे वो के सब्सक्राइब ट्रेनर वी आर टीजिंग स्टाफ ऑफ और इसकुल डाइट जहां पर एक टीचर एक लाग पांच यार एक लाग बीस यार सेल सब्सक्राइब टाइब करदे टेथ हो सब्सक्राइब दिखा अब्यूर्व में करें से बिघूर norm टाहान कर दिया जाए हुआ थे सर वही मांगे हम लोग को सेलरी इंक्रिमेंट चाहिए पॉलिसी चाहिए हम चाहते हैं जो हम इतने साथ साल से पीछे हैं हमें सेलरी बढ़ाई जाए हमें इक्कोल पे इक्कोल वर्क चाहिए इक्कोल वर्क आपको लगता है कि केजरिवाल साब मानेंगे इस आपकी मांग को द ही लड़ रहे ह IO का वालों का भी बढ़ाते हैं वितन तो हमारी क्यों नहीं बढ़ रही है हमें उनक्रिमेंट चाहिए हम全 अध्यूपर यहाऊ कर दो पर आने के लिए मजबूर कर दीकिले के सरंद्र कि कहां है पर द Dennie है ठबाताधर für लेकिन जब इनी के लिए जब धरना दिया जाता है तो बिलकुल इनके कान में जू तक नहीं रहें बड़ी बात है यह जब बीजेपी के खलाब धरना होता है तो केजरिवाल साहब हाथ खड़े करके किसान अंदलों को दे दें के समर्तन लेकिन जब इनकी पोल खुलती है और और इनके खलाब धरना होता है वहां यह आते भी नहीं है पता है सेलेक्टिव लोग है अपने स्टेट का तो भला करें जाम में कह रहे हैं कि हम कर देंगे गेस्टीजर्स को वह किस्टनल टेनर्स को अच्छे तरीके सिल्ली में खर्चे इतने बढ़ गए हैं 16-17,000 में पैसा नहीं है तो दोगला पंती नहीं चलेगी क्योंकि हर किसी का राइट है कि वह अपनी बात बोली एक बात और आपके चैनल के मादम से कहना चाहूंगा वह हम डटे हैं और डटे रहेंगे जब तक हमारी मांग पोरी नहीं होते चाहे हमें इसके लिए अपने प्राणों हम यहां तक बर चुके हैं क्योंकि कभी भी एक शिक्षक की परिभाशा में यह शब्द नहीं आते कि वह किसी का विद्रो करें लेकिन विद्रो और अन्याय सेना भी उसके लिए महापाप होता है कि जो केज्री वाल सरकार आने से पहले वादा करती है उसमें कि यह सब से बोलूंग जब भुण निकी बात मत मानना क्योंकि सब लोगों जो सब होए वो आज यह हाला आता है हम ऐसे खड़े हुआ है अपने घर और छोड़के जो बात कहते हैं उसमें बहुत कुछ अंतर होता है जमीन पर कोच और जुबान पर कुछ होता है बताए कि साथ दिन के धरना चल रहा है शायद यही धरना अगर बीजेपी सरकार के खलाप होता कोई बीजेपी गोर्मेंट होती उसके खलाप होता तो जरूर आमदी पार्टी के कई नेता इस धरने से गुजरते और हाथ हिलाकर इनका अवादन करते और यहां राजनीतिक रोटियां भी सिकते ल है केजरीवाल ने क्या बदलाव किया साथ साल गुजर गए लेकिन यहां के जो टीचर्स हैं जो कह सकते हैं कि वोकेशनल टेनर हैं उनकी इस्तिती जसकी तस है अभी तक कोई इस्तिती नहीं बदली है अब देखना यह होगा कि इनका जो आंदोलन उग्र होता जा रहा है कह सकते हैं उग्रतों नहीं कहेंगे लेकिन जो जान है उन्होंने कि है उसकी आबाद के इस कीशनिवाल के पूश झाल झाल